नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dinesh kumar। एक बार फिर मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम mcqs Anatomy का जो है नेक्स्ट पार्ट लेकर के आ रहे हैं और इसके कुछ पार्ट जो है मेरे सेकंड चैनल पर आ रहे हैं, Dinesh kumar के नाम पर है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा चैनल का, वहाँ पर भी जा कर के आप देख सकते हैं, वहाँ पर भी वीडियो जो है अपलोड होते रहते हैं। तो इसमें जो है हम आज mcqs आप लोगों से पूछेंगे और आप उनका आंसर करेंगे और कमेंट्स पे शॉर्ट में आंसर कर सकते हैं। एक का बी सी डी ए जो भी आपको लगता है आंसर सही है वो आप कर सकते हैं शॉर्ट में, तो आप कमेंट कर सकते हैं। पहली बार आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन भी दबा कर रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। और इसका पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप हमें मेल कर सकते हैं dhurve nine four two at the rate Gmail dot com पर। इसका आपको जो है ईमेल आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा और सारी चीज़ों का लिंक, और बुक्स वगैरह चाहिए तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे, तो वो वीडियो के बाद आप देख सकते हैं। और सबसे पहले तो हम यहाँ पर बात कर लेते हैं mcqs का। तो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है और आप देख करके पढ़ भी सकते हैं और उसके बाद समझ करके आप आंसर कीजिएगा। तो जैसे कि सबसे पहला जो सवाल यहाँ पूछा गया है, which is not a part of respiratory system. Respiratory system का पार्ट इनमें से कौन सा नहीं है वो आपको बताना है। Alveoli, nasal cavity, pharynx, arachnoid mater. तो ये आपको दिया है और आप आंसर जल्दी से कर दीजिए ताकि हम आगे और भी सवाल जो हैं वो पूछ सकें आपसे। जल्दी जल्दी आप कमेंट्स कीजिएगा, बाकी लोग जितने भी लोग हैं सारे के सारे, और कमेंट्स कीजिए आंसर। सबका आंसर मैं कमेंट्स जो है रीड कर रहा हूँ और उसके बाद हम आगे सवाल आपसे पूछ रहे हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा तीस सेकेंड आप लीजिए, उसके बाद आंसर कीजिए। क्वेश्चन समझ करके ध्यान से आप क्वेश्चन को पढ़िएगा। चलिए हम आंसर एक का जो है आपको बता देते हैं। डी वाला ऑप्शन आएगा, बाकी सब जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम के पार्ट हैं, केवल डी वाला जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम का पार्ट नहीं है। अगला सवाल जो है सेकेंड नंबर का, three lobes are present in, तीन लोब्स जो है इनमें से किस में प्रेजेंट होता है ये आपसे पूछा गया है। राइट लंग्स, लेफ्ट लंग्स, या फिर दोनों में, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये ऑप्शन आपसे पूछा गया है और इनमें से जो है आप जवाब दे सकते हैं जो आपको लगता है सही है। तो जल्दी से आप कमेंट कीजिए, ठीक है। दो का आ, कौन सा ऑप्शन आएगा वो आप डैश करके आंसर कर दीजिए जल्दी से। पूरा लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि स्क्रीन पर आपको सवाल दिखाया जा रहा है, कमेंट्स आप कर सकते हैं। चलिए इसका आंसर जो है हम आपको बता देते हैं। दूसरे नंबर का आंसर आपका ए वाला ऑप्शन आएगा, राइट लंग्स जो है इसमें थ्री लोब्स आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगला सवाल जो है आपसे पूछा जा रहा है, pons in is the part of, ये पॉन्स जो है ये किसका पार्ट्स है ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा और सिस्टम आप पूरा पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है सारे के सारे सिस्टम, और कहीं से भी कोई सा भी सवाल बन सकता है, पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट जो भी होते हैं। तो ये C N S, digestive system, respiratory system या कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम किसका पार्ट है ये आपको आंसर करना है जल्दी से, आप लोग आंसर बता दीजिए, उसके बाद हम आंसर आपको बताते हैं। आप लोगों को सारे सिस्टम के पार्ट्स पता होना चाहिए, कौन-कौन से पार्ट्स इन्वॉल्व होते हैं, क्या-क्या फंक्शन है उनके, इम्पोर्टेंस क्या-क्या है, सारी जानकारी आप लोगों को पता होना चाहिए और वहीं से सवाल जो है बनते हैं, इसलिए आप लोग अच्छे से पढ़िएगा। ये किसका पार्ट्स है ये आपको बताना है। तो चलिए हम आपको बता देते हैं आंसर। बाकी लोगों ने कमेंट्स कर दिए हैं, बाकी लोग भी आप कमेंट्स कीजिएगा आंसर। तो इसका जो है ए वाला ऑप्शन आएगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, शॉर्ट में लिखा है सी एन एस, ठीक है, तो शॉर्ट में भी लिखा जा सकता है, इसलिए आपको शॉर्ट फॉर्म भी पता होना चाहिए। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, how many pairs of salivary glands in the mouth. Mouth में जो है सलाइवरी ग्लैंड्स कितने होते हैं ये आपसे पूछा जा रहा है पेयर्स में, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग आंसर कर दीजिए। सलाइवरी ग्लैंड्स की संख्या आपको बताना है कितने होते हैं, जल्दी आप लोग बता दीजिए, ठीक है। बाकी लोग भी कमेंट्स कीजिए जल्दी जल्दी। फोर नंबर का ऑप्शन आपको बता देते हैं, ठीक है, जिसको नाम पता है नाम भी आप बता सकते हैं, सलाइवरी ग्लैंड्स के तीनों नाम आप बता सकते हैं। तो ऑप्शन जो है इसका फोर का ऑप्शन आपका बी वाला आएगा, ठीक है, तीन जो है ऑप्शन दिया है ये करेक्ट है। तो जिनको नाम पता है वो नाम आप बता सकते हैं, ठीक है। अ, अगला सवाल जो है लार्जेस्ट एब्डोमिनल ऑर्गन पूछा है, तो लार्जेस्ट एब्डोमिनल ऑर्गन इनमें से कौन सा है ये आपको बताना है। Option large intestine, liver, pancreas या स्टमक, इनमें से कौन सा है वो आप बता दीजिए। सवाल जो है आप लोगों से बनाया गया है, पूछा जा रहा है, तो इम्पोर्टेंट जो हैं और बेसिक सवाल हैं, और इससे आइडिया आपको लग सकता है कि किस तरीके से सवाल पूछे जाते हैं और कैसे सवाल आ सकते हैं। तो बनाने को तो बहुत सारे सवाल बन सकते हैं, इसलिए आपको आइडिया लग जाए, इसलिए हम आपको ये सवाल बना करके दे रहे हैं। तो लार्जेस्ट एब्डोमिनल ऑर्गन आपको बनाना बताना है इनमें से कौन सा है। पाँचवें नंबर का आंसर आप लोग कर दीजिए जल्दी से, ठीक है। बहुत आसान है ये भी। तो ऑप्शन जो है पाँच का बी वाला आएगा, लिवर, तो करेक्ट ऑप्शन आपका लिवर है। उसके बाद अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, which is the following function of liver. Liver का फंक्शन यहाँ पर पूछा है आपसे कि इनमें से कौन सा जो है लिवर का फंक्शन है। Secretion of bile, storage of glycogen, formation of urea या ऑल ऑफ एबव। ये भी बहुत आसान है, इसका भी आंसर आप दे सकते हैं। तो जितने भी इम्पोर्टेंट ऑर्गन हैं और सिस्टम है उनमें से ही सवाल बनते हैं, इसलिए आप अच्छे से पढ़िएगा सारे सिस्टम को, ठीक है। बहुत पहले से आप पढ़ते आ रहे हैं, पूरा कॉलेज में स्कूल में भी आपने अच्छे से पढ़ा होगा और बहुत आसान है ये, इसलिए जो है आप इनका आंसर तो आप गलत नहीं करेंगे।
तो चलिए इसका आंसर भी आप लोगों को पता होगा और सिक्स नंबर का ऑप्शन आपका डी आएगा, ऑल ऑफ एबव, सारे के सारे जो हैं ये फंक्शन लिवर के हैं। तो चलिए करेक्ट ऑप्शन आपका डी वाला आएगा। सातवां जो है insulin is secreted by, insulin जो है मोस्टली आपको जो है इम्पोर्टेंट होता है और ये आपको कहाँ से सीक्रेटेड होता है ये आपको बताना है, ठीक है। ऑर्गन के नाम दिए हैं, लिवर, पेंक्रियास, स्टमक या स्प्लीन। तो आप लोगों को इसका आंसर भी पता होगा, बहुत बेसिक सवाल है और इम्पोर्टेंट भी है ये, ठीक है। इंसुलिन का फंक्शन भी आप लोगों को पता होगा सबको। तो चलिए इसका आंसर आप लोग बता दीजिए सेवन्थ का। बाकी लोग भी जल्दी जल्दी कमेंट्स कीजिए। ये बहुत आसान सवाल हैं और बेसिक सवाल हैं, तो इनमें गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, उसके बाद हम आंसर आपको बता रहे हैं सातवें का। बाकी लोग भी कमेंट्स कीजिए जल्दी जल्दी, ठीक है। तो इंसुलिन इज सीक्रेटेड बाय, और आपका आंसर जो है बी आ जाएगा इसका, पेंक्रियास, ठीक है। चलिए अगला सवाल, Pituitary gland secreted the following hormones. तो पिट्यूटरी ग्लैंड जो है इनमें से कौन सा हार्मोन सीक्रेट करता है ये आपको बताना है, G H, T S H, F S H या ऑल ऑफ एबव। तो ये भी बहुत आसान सवाल है और इम्पोर्टेंट भी है, तो आप इसका आंसर भी जल्दी से कर दीजिए और जल्दी से हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद जल्दी से कंप्लीट करें, ठीक है। तो इसका ऑप्शन भी जो है आप लोगों को पता होगा और आंसर भी मालूम होगा, तो डी वाला ऑप्शन है इसका करेक्ट, आठवें का डी, ठीक है। तो सारे के सारे हार्मोन्स जो हैं पिट्यूटरी ग्लैंड्स के द्वारा सीक्रेटेड होते हैं। तो अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, सीक्रेशन ऑफ प्रोजेस्ट्रॉन बाय, तो प्रोजेस्ट्रॉन जो है इनमें से किसके द्वारा सीक्रेशन होता है ये आपको बताना है, ठीक है। ओवरी, यूट्रस, ठीक है, और उसके बाद ती दो ऑप्शन और हैं, ठीक है। तो ये आपको बताना है। इसको मैं आपको जूम आउट कर देता हूँ ताकि देखने को मिल जाए, सीक्रेशन ऑफ प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है। तो इसका आंसर जो है आप जल्दी से कर दीजिए नाइन्थ नंबर का। चलिए बाकी लोग भी कमेंट्स करते रहिएगा, ठीक है। हम इसका आंसर आपको बता देते हैं, ये भी बहुत आसान है। और नाइन्थ का जो है आंसर आपको ए आएगा, ओवरी, जिन्होंने कमेंट्स किया है ओवरी, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है आपका, ठीक है। और अगला जो है सवाल आपसे पूछा जा रहा है, Excretory units in kidney are called, जो एक्सक्रेटरी यूनिट होता है किडनी का उसको क्या कहा जाता है, ये आपसे सवाल पूछा जा रहा है दसवें नंबर का। तो इनमें से कौन सा करेक्ट है वो आपको बताना है, नेफ्रॉन, कॉर्टेक्स, मेडुला, पेल्विस, तो ये आपको बताना है। एक्सक्रेटरी यूनिट जो होता है इंपॉर्टेंट किडनी का वो कौन सा है इनमें से। तो ये भी बहुत आसान सवाल है, इसके बारे में भी आपने बहुत बार पढ़ा होगा, सुना होगा, अच्छे से डायग्राम भी बनाया होगा, ठीक है, एक एक चीज़ों के बारे में। तो ये तो स्कूल से ही आप पढ़ते आ रहे हैं सारे सिस्टम, इसलिए मैंने बोला कि गलती जो है इनमें नहीं होना चाहिए। Anatomy physiology का अगर कोई सवाल पूछा जाता है तो आपसे बनना चाहिए। दसवें नंबर का आंसर आप जल्दी से कर दीजिए, बाकी लोग भी। फिर आगे हम चलते हैं इसमें, जल्दी जल्दी कमेंट्स कीजिए। दसवें का जो है आपका आंसर हम बता देते हैं, ए वाला आएगा नेफ्रॉन्स, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, इसके बारे में डिटेल आप पढ़ लीजिएगा, बाकी जानकारी भी उससे भी सवाल बन सकते हैं, ठीक है। हमने केवल हर एक पार्ट्स को उठाया है, कवर करने की कोशिश की है ताकि उनमें से आपको डिटेल बाकी चीज़ें भी पढ़ना है। जै-, जैसे हमने ये एक्सक्रेटरी यूनिट्स दिया है किडनी, तो किडनी के बारे में डिटेल पढ़िएगा, एक्सक्रेटरी जो पूरा सिस्टम है उसके बारे में पढ़िए, नेफ्रॉन्स पूरा डिटेल पढ़िए, कहीं से भी कुछ से भी कुछ भी सवाल जो है आपसे पूछा जा सकता है, तो सारी जानकारी आपको होना चाहिए, ठीक है। ये तो बहुत आसान सवाल है, how many chambers in the heart, ये सभी लोग आप लोग बता सकते हैं इसका आंसर। तो इसमें टाइम ज़्यादा हम नहीं लेंगे, बाकी लोग भी कमेंट्स कर दीजिए जल्दी और आगे बढ़ते हैं इसमें, ठीक है। तो इसका आंसर भी आप लोगों को पता होगा, ग्यारह का जो है डी वाला ऑप्शन है, इसमें चार जो है चैम्बर होते हैं, ठीक है। नाम आप बता सकते हैं। Which are the also known as air sac, तो एयर सैक जो है इनमें से किसको कहा जाता है ये आपको बताना है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। रेस्पिरेटरी सिस्टम आपने डिटेल पढ़ा होगा, ठीक है। तो इसका जो है आंसर आप दे सकते हैं, लंग्स, ब्रोंकाई, ट्रेकिया और एल्वियोलाई, चार ऑप्शन है आपके पास, जल्दी से आप कमेंट कर दीजिए और बता दीजिए हमें इसका आंसर क्या हो सकता है। ये भी बहुत आसान है, तो चलिए हम इसका आंसर आपको बता देते हैं। बारह का जो है आपका आंसर डी आएगा और ये इंपॉर्टेंट है एल्वियोलाई, ठीक है। इसके बारे में भी आप पढ़िएगा ज़रूर डिटेल में। अब सेरिबेलम का फंक्शन इसमें से पूछा है कौन सा फंक्शन है, ठीक है। चार जो हैं इसमें तीन ऑप्शन हैं, उसके बाद ऑल ऑफ द अबव दिया है। तो इस तरीके से जो है सवाल आते हैं, तो इनको जो है आप अच्छे से ध्यान से पढ़िएगा। ऐसा नहीं है कि आधा अधूरा पढ़ा और क्लिक कर दिया, पूरा आपको पढ़ना है ऑप्शन, सारे के सारे ऑप्शन पढ़ेंगे तभी आपको समझ आएगा। और इस तरीके से आप ऑप्शन पढ़ सकते हैं आराम से, उसके बाद आप जवाब दीजिएगा, आपको समय दिया जा रहा है और जवाब आप दे सकते हैं पढ़ने के बाद कौन सा इसका जवाब सही है, ठीक है। सेरिबेलम का फंक्शन जो है आप लोगों को पता होगा और इनमें से बता सकते हैं कौन सा फंक्शन है सही। थर्टीन नंबर का सवाल है ये, और उसके बाद जो है हम आगे चलेंगे। तो चलिए हम बता देते हैं सारे के सारे फंक्शन जो इसमें दिए हैं वो करेक्ट हैं बिल्कुल। तो डी वाला ऑप्शन जो है इसमें आएगा, ठीक है। तो उसके बाद जो है अगला सवाल आपसे पूछा है C S F is present in following spaces. तो सी एस एफ जो इनमें से किसमें प्रेजेंट होता है वो आपको बताना है। Subarachnoid space, ventricle of brain, central canal of spinal cord.
ठीक है, तो जैसे कि अभी सवाल जो है आपको आसान लग रहे हैं और इसमें से आपको अलग तरीके से भी ऑप्शन दे सकता है। अब इसका ऑप्शन भी आपका जो है करेक्ट डी आएगा, ऑल ऑफ एबव। ठीक है, लेकिन कोई एक सही ऑप्शन होगा, बाकी तीन ऑप्शन गलत भी दे सकता था। ठीक है, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया, इसलिए जो है आप इनको अच्छे से ध्यान से पढ़िए। अलग-अलग तरीके से सवाल पूछा जा सकता है, इसलिए हर एक सवाल के लिए आपको तैयार रहना है। ठीक है, अगला सवाल है मेल रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स, इसमें से आपको बताना है मेल रिप्रोडक्टिव हार्मोन जो है कौन सा है, टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन या ऑल ऑफ एबव। ये भी आसान है, इसका भी आंसर आप लोग जो है आसानी से दे सकते हैं, बहुत आसान है इसका आंसर भी। तो करेक्ट ऑप्शन जो है, चलिए बाकी लोग भी कमेंट्स करते रहिएगा और इसका आंसर जो है हम बता देते हैं आपको। पंद्रह का जो है आपका ऑप्शन ए आएगा करेक्ट ऑप्शन। ठीक है, और इस तरीके से इसमें आज पंद्रह सवाल थे और ये आपका आंसर की है। और इस तरीके से हम जो है पीडीएफ प्रोवाइड कर रहे हैं, जो हमें मेल कर रहे हैं और सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं। तो आपको अगर चाहिए पीडीएफ तो आप ले सकते हैं और बाकी जो है हम सवाल आपको यूट्यूब पर बता ही रहे हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये आज का mcqs था। वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, लाइक करके जाइएगा वीडियो को, और थैंक यू सो मच आने के लिए। और बाकी अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा वीडियो को। और बुक्स वगैरह चाहिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, ईमेल आईडी भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन पे, वहाँ जा कर के आप दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको mcqs मिलते रहते हैं। Thank you so much.